Very good morning friends, this is doctor Alok Patel. ये केस है thirty one year old female patient का, जिसको माइग्रेन का प्रॉब्लम है और इरेगुलर मेंसेस का प्रॉब्लम है। तो ये मेरे पास किसी मेरे फ्रेंड ने रेफ़र किया। तो ये अभी अनमेरिड लेडी है और स्कूल में प्रिंसिपल है, ठीक है, एज ए प्रिंसिपल स्कूल में अपॉइंट हुई है। तो ये अभी मेरे पास आती है और क्या बोलती है कि माइग्रेन की तकलीफ़ है, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हूँ मैं, आ, हमेशा मेडिसिन ही लेनी पड़ती है और कई बार जब सिर दर्द बहुत ज़्यादा होता है तो उल्टियाँ भी हो जाती हैं। तो मैंने कहा क्या करती हूँ जब आप सिर दर्द होता है तो? ठीक है, तो इससे आपको समझेगा कि केस टेकिंग में हमको समझना क्या होता है। तो उसने बोला कि सिर दर्द जब होता है ना तो आ, मैं दवाइयाँ खाती हूँ, साथ में कुछ ठंडी पट्टी भी लगाती हूँ, बट आराम किसी से नहीं मिलता। तो मैंने कहा और और क्या चलता है दिमाग में उस टाइम पे? तो बोलती है उस टाइम पे दिमाग में क्या चलेगा, बस कुछ पुरानी बातें हैं वही याद आती हैं। तो मैंने कहा कि क्या क्या मन में चलता है, थोड़ा खुल के बताइए। तो वो लेडी ने बताया कि हाँ पुरानी कुछ ऐसा आ, पुरानी बातें हैं, लेकिन अब तो वो बातें नहीं हैं, हाँ बट आ जाती हैं। तो मैंने कहा मुझे समझना है, वो बताइए आप। तो बोला कि तो फिर मैंने पूछा कि जब आप उस टाइम पे और क्या करती हो? तो बोलती फिर मैं स्कूल नहीं जाती हूँ और यही बातें दिमाग में चलती रहती हैं। तो मैंने पूछा फिर से कि क्या मन में क्या बात आती है, क्या दिमाग में चलता है? तो इसका मतलब समझिए कि इसका सर दर्द कौन है, कौन कर रहा है इसको सर दर्द, है ना। तो वो जो बातें हैं वो इसका सर दर्द है, तो बातें समझनी है, मतलब क्या चल रहा है उसके दिमाग में। तो वो लेडी ने बोला कि वो आ, कुछ मेरे साथ गलत हुआ है, वही बात दिमाग में आ जाती है। तो मैंने कहा क्या गलत हुआ? तो बोला कि वही पुरानी बातें पूरे टाइम दिमाग पर घूमती रहती हैं।
तो मैंने कहा, कौन सी बात है? फिर से मैंने पूछा, कौन सी बात है? वो वहीं वहीं गोल गोल घुमा रही पेशेंट। तो पेशेंट ने बोला कि अभी मैंने शादी नहीं हुई है मेरी, अनमैरिड हूँ मैं, लेकिन शादी करने की इच्छा तो होती है अब, और ढूंढ भी रहे हैं, तो ताकि लाइफ अच्छे से गुजरे। तो मैंने कहा, अभी तक शादी क्यों नहीं करी? तो बोला, बस वही पढ़ाई लिखाई था, बी एड एम एड किया, ठीक है, उसके टाइम पे उसमें टाइम हुआ, तब तक मेरे पेरेंट्स मेरे लिए एक लड़का ढूंढ रहे थे, लेकिन आ, मैंने मना कर दिया था कि अभी रुक जाओ, मेरी पूरी पढ़ाई हो जाए और फिर मैं पढ़ाई करके मैं जॉब पे लग गई। और मुझे आ, मेरे एजुकेशन अच्छा होने की वजह से, नॉलेज अच्छा होने की वजह से मुझे प्रिंसिपल की पोस्ट दे दी गई, ठीक है। तो वहाँ पे जब मैं पोस्टेड हो गई तो वहाँ फिर एक बी एड करके कोई एक लड़का अपॉइंट अपॉइंट हुआ एज अ टीचर, ठीक है। तो उस उस वो लड़का काफ़ी हैंडसम था और उससे हमारा कनेक्शन हो गया, तो हम दोनों के बीच में रिलेशनशिप बन गया। बहुत अच्छा था रिलेशनशिप, एक दो साल चला और काफ़ी डेप्थ में रिलेशनशिप था, फिजिकल रिलेशनशिप नहीं था बट बहुत कुछ था। तो वो बहुत दूर का नहीं था। तो फिर हमने अपने पापा से भी बताया तो वो पापा रेडी हो गए शादी के लिए। बट धीरे धीरे इस हमारे पिताजी ने उसकी फैमिली के बारे में पता लगाया कि ये लड़का आखिर है कैसा, है ना, और मुझे नहीं बताया। तो जब उनके बारे में पता चला तो, और लड़के के बारे में भी धीरे धीरे इधर उधर से मुझे कुछ दिन बाद पता चला, तो फिर मुझे लगा कि ये तो लड़का ने मेरे साथ धोखा कर रहा है, ठीक है। उसने जो सारी बातें बताई हैं वो सब गलत हैं, मतलब उसके कोई सेंस ही नहीं है और उसने वो बातें बताई हैं, सारी झूठ झपाट उसने बताया। तो फिर और धीरे धीरे उस लड़के के व्यवहार भी चेंज होने लगा, क्योंकि वो जब शादी की बात जैसे शुरू हुई तो फिर उसका बिहेवियर भी चेंज होने लगा। तो फिर मुझे बहुत बुरा लगा और मुझे लगा कि उसने धोखा किया मेरे साथ, ठीक है, और गुस्सा भी आया उसके ऊपर, बहुत ज़्यादा दुख भी हुआ, ठीक है। और मुझे तो उसके ऊपर नफ़रत सी होने लगी कि क्या बंदा है ये, मेरे साथ गलत किया उसने, धोखा किया, ठीक है। तो फिर मैंने उसको गुस्से में वहाँ से रेस्टिकेट कर दिया, मैंने उसको निकाल दिया उसकी जॉब से, क्योंकि मैंने ही उसको अपॉइंट कर, अपॉइंट कराया था। तो मैंने कहा आपने कैसे निकाल दिया? बोला मेरे हाथ में सब कुछ है, मैंने निकाल दिया। तो फिर मैंने पूछा कि सिर दर्द के टाइम पे आप क्या करते हो, है ना? तो फिर से उसने बोला कि वही पुराने ख्यालों में सोचती रहती हूँ चौबीस घंटे, वो दिमाग से बातें हटती नहीं, उसने मेरे साथ ऐसा किया, उसने मेरे साथ वैसा किया। तो ये बहुत सिंपल सा केस था, छोटा सा रेमेडी है, बट बहुत इंटरेस्टिंग है, इस रेमेडी को जानना ज़रूरी है, है ना। तो अभी इस केस को हम समझते हैं। तो इसमें सबसे पहले देखिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट है जहाँ से इसका सिर दर्द हुआ, और उसने बताया कि उसके बाद से मुझे सिर दर्द होना शुरू हो गया। तो यहाँ पे एक बहुत बढ़िया रूब्रिक है, एलमेंट फ्रॉम बिट्रेड बीइंग, ठीक है, एलमेंट फ्रॉम बिट्रेड बीइंग। एक और रूब्रिक है, ailment from deceived deceived being friendship in, ठीक है, ailment from deceived being friendship in. और बड़ा रूब्रिक लेंगे, ailment from delusion deceived he is, ठीक है। तो ये तो इन रूब्रिक लगाएँगे तो एक ही रेमेडी आ जाएगी तब तक आपके पास, बट और भी सोचेंगे इसमें इसमें। तो एलिमेंट फ्रॉम बिट्रेड बीइंग लिया, एलिमेंट फ्रॉम लव डिसअपॉइंटमेंट, तो उसने जो उससे प्यार किया उसमें उसको धोखा मिला, डिसअपॉइंट हुई, ठीक है। अब एक और रूब्रिक है एंगर हिमसेल्फ विथ, खुद के ऊपर गुस्सा आता है कि मैंने ऐसे लड़के से इतने दिन तक रिलेशन बना के रखे और मैंने अपने पेरेंट्स को भी मना कर दिया, ठीक है। अब इस बन, इस पेशेंट को उसके ऊपर हेट्रेड भी है, है ना, नफरत है, तो hatred person who had offended him, है ना, ये रूब्रिक है। अब एक और बहुत बढ़िया रूब्रिक है, delusion imagination authority in his work he is. तो इसका मतलब ये रूब्रिक है कि वो जहाँ अपने काम में है वो अपने आप में एक अथॉरिटी है, अथॉरिटी रखती है वो। तो जैसे ये प्रिंसिपल है और इसने प्रिंसिपल होते हुए प्रिंसिपल की अथॉरिटी, मतलब prince as a being a principal इसको अथॉरिटी है कि वो किसी को भी निकाल सकती है। तो ये delusion imagination authority in his work he is, ये रूब्रिक है। और dwells on past disagreeable occurrence, dwells on past disagreeable occurrence, वो पुरानी बातों को सोचती रहती सोचती रहती। सबसे बड़ा प्रॉब्लम उसका यही है कि वो दिन रात उन्हीं पुरानी बातों को सोचती रहती है।
और अभी क्या चाह रही company desire for relax of those she can, मतलब अभी मन करता है कि शादी कर लूँ और शांति से उसके साथ अपना जीवन बिताऊं। तो वो हस्बैंड चाहिए, उसको कंपनी चाहिए कि वो उसके साथ रिलैक्स होकर के अपनी लाइफ बिता सके। तो ये सारे रूब्रिक्स के ऊपर हमारे पास एक ही रूब्रिक आती है। एक और बढ़िया रूब्रिक अभी बताया मैंने, ailment from deceived being friendship in, है ना। तो ये रेमेडी है रस GLABRA, ठीक है। तो उस पेशेंट को रस GLABRA देने से उसका माइग्रेन और उसका इरेगुलर मेंसेस सेटल हो गया। तो रस GLABRA बहुत अच्छी रेमेडी है जब कभी जब कभी किसी इंसान को किसी अपने क्लोज फ्रेंड से, जो उसका बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड है, और उसने उसको धोखा दे दिया, ठीक है, तो ये जो रेमेडी है यहाँ पर बहुत अच्छा वर्क करती है। Ailment from deceived being friendship in.
So friends, this was the case of Rhus glabra. Thank you for watching. And जिसको लगता है कि homoeopathy सीखना है तो वो हमारी क्लासेस से जुड़ सकते हैं और मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। 975282025 8 नंबर है मेरा। Thank you, thanks for watching.